Hello friends, welcome to PS corner. और आज जो है indian geography की नेक्स्ट इलेवेंथ पार्ट लेकर हम आ गए हैं। टेन पार्ट जो हैं, अगेन मैं आपको बता देती हूँ कि प्लेलिस्ट के अंदर indian geography नाम का फोल्डर है, उसमें आपको मिल जाएगा। तो शुरू कर लेते हैं आज का पहला सवाल। आज का पहला सवाल है, एक तरफ आपको जलवायु परिस्थितियाँ दी हुई हैं, दूसरी तरफ उसके कारण पूछे हुए हैं कि क्या कारणों से वो जलवायु परिस्थितियाँ ऐसी हैं। पहला है, पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर आते आते वर्षा कम होती आती है, बिल्कुल सही है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि समुद्र से दूरी बढ़ती आ रही है। तो जैसे जैसे वो मानसूनी पवनें बंगाल की खाड़ी की शाखा गंगा के मैदान में आगे की ओर बढ़ती है, तो समुद्र से जो दूरी बढ़ती है उसके कारण मॉइस्चर यानी कि आर्द्रता, नमी उनके अंदर कम होती आती है और वर्षा की मात्रा कम होती आती है। तो यानी ए का हो जाएगा समुद्र से दूरी। अगला है, कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म है, बिल्कुल सही है, क्योंकि चेन्नई जो है विषुवत रेखा के अधिक निकट है, तो अक्षांशों की वजह से जो है कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म है, जबकि हालांकि दोनों ही तटीय क्षेत्र में स्थित हैं। हिमालय में हिमपात, तो हिमालय में हिमपात होता है तुंगता यानी कि ऊंचाई की वजह से, ऑल्टीट्यूड की वजह से। और सतलज गंगा मैदान में शीतकाल में कुछ वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभ के कारण, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण, तो डी का वन। इस हिसाब से अगर हम इसे मैच कर लेते हैं तो ए का चार हो जाता है, बी का हो जाता है पाँच, तो यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली चेन्नई रेल मार्ग के सहारे यात्रा करते समय यात्रा के मध्य निम्नलिखित स्टेशन हैं, इन स्टेशनों का सही अनुक्रम है। तो दिल्ली से हम चेन्नई की ओर जाएंगे तो ऑब्वियसली सबसे पहले पड़ेगा आगरा। आगरा के बाद जो है हमें सबसे पहले या तो झांसी मिलेगा या नागपुर, तो झांसी मिलेगा क्योंकि झांसी कहाँ है, यूपी में है। उसके बाद मिलेगा हमें भोपाल, भोपाल कहाँ है, मध्य प्रदेश में है, और दो नागपुर, नागपुर महाराष्ट्र में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा three two four one B option. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो चंदन की लकड़ी यानी कि सैंड चंदन काष्ठ सैंडलवुड जो है वो हमें मिलती है मध्य प्रदेश, केरल, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, कहाँ मिलती है पूछा है। तो चंदन की लकड़ी जो है हमें मुख्यतः पतझड़ वनों में मिलती है, आर्द्र तथा शुष्क, और केरल में जो है पतझड़ वन नहीं मिलते, सदाबहार वन मिलते हैं, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा है टीक। टीक जो है जम्मू कश्मीर में नहीं मिलेगा। टीक जो है हमें जनरली दक्षिण भारत में अधिक मिलता है, जम्मू कश्मीर में हमें ज़्यादातर जो है कोणधारी वन अधिक मिलते हैं। सुंदरी जो वृक्ष है ये हमें डेल्टा में मिलता है, मैंग्रोव में मिलता है। सुंदरी पश्चिम बंगाल में मिलता है, तो ये बिल्कुल सही है। देवदार के वृक्ष ये हमें हिमालय के आसपास मिलते हैं, या हम बोल सकते हैं थोड़े बहुत पश्चिमी घाट पे मिलते हैं, तो मध्य प्रदेश में नहीं मिलते। तो इसका आंसर सा हो जाएगा, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, हिमानीकृत वेदिकाओं के रूप में करेवा पाए जाते हैं। तो करेवा जो हैं ये हिमनदों के निक्षेप होते हैं जो कि हमें कश्मीर घाटी में मिलते हैं, यानी झेलम घाटी में। झेलम के किनारे श्रीनगर बसा हुआ है और वहीं पर हमें करेवा पाए जाते हैं। करेवा जो है केसर की खेती के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं, जहाँ पे ज़ाफ़रान की खेती की जाती है। तो ब इसका सही आंसर है।
आगे बढ़ते हैं। भारत में निम्नांकित राज्यों में से रा, राज्य में मलनाड एक छोटा भू आकृतिक प्रदेश है। तो मलनाड कर्नाटक में स्थित है। कर्नाटक में जो तुलनात्मक रूप से दो तरह की स्थलाकृति पाई जाती है, एक तो पर्वतीय और दूसरी जो है थोड़ी सी कंपैरेटिवली तुलनात्मक समतल रूप से। तो मलनाड जो है कर्नाटक में स्थित है। जैसे कि अगर हम बात करें खंडाला, लोनावाला, ये सब महाराष्ट्र में है, ऐसे ही मलनाड एक जगह है जो कि एक हिल स्टेशन जैसा है, कर्नाटक में स्थित है, पर्वतीय प्रदेश है। आगे हम बात करें भारत में नाभिकीय ईंधन की सबसे अधिक संभावना कहाँ पर है? तो नाभिकीय ईंधन की सबसे अधिक संभावना हमारे यहाँ भारत में दो तरह की चट्टान क्रम हैं जो कि सबसे ज़्यादा आर्थिक रूप से उपयोगी हैं, एक तो कुड़प्पा और दूसरी धारवाड़। धारवाड़ कर्नाटक में है और कुड़प्पा आंध्र प्रदेश में है, और कुड़प्पा में ही नाभिकीय ईंधन की सबसे अधिक संभावना है, यानी आंध्र प्रदेश में नाभिकीय ईंधन की संभावना सबसे अधिक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आ, ये जो अगर शैलक्रम में आपको लेकर कोई डाउट है तो indian geography का जो फोल्डर है उसी में आपको शैलक्रम नाम से एक वीडियो भी मिल जाएगा, उसके अंदर हमने भारत के जो प्रमुख शैलक्रम हैं उनकी चर्चा की हुई है। आगे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत कुछ मध्य भारत में उत्पादित तिलहन निम्नलिखित है। तो मध्य भारत में मुख्य रूप से सोयाबीन का उत्पादन होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगर सरसों की बात करें तो सरसों पश्चिमी राजस्थान, राजस्थान में सबसे ज़्यादा होता है, पश्चिमी भारत में, और या हम बोल सकते हैं पूर्वी राजस्थान में। मूंगफली जो है गुजरात में होती है मुख्य रूप से। सोयाबीन का उत्पादन जो है मुख्य रूप से मध्य भारत में होता है। तिल जो है कुछ कुछ रूप से इन्हीं क्षेत्रों में उत्तर पश्चिमी सॉरी पश्चिमी भारत में, मध्य भारत में होता है। तो सही आंसर है सोयाबीन। अगला है फरक्का बैराज का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो जो फरक्का बैराज है इसका मुख्य उद्देश्य है जल यातायात की सुविधा। एक्चुअली हमें हमारा हमारे यहाँ दो बंदरगाह हैं जो हुगली नदी के डेल्टा में स्थित हैं, एक तो है हल्दिया और दूसरा है कोलकाता। हल्दिया थोड़ा बाहर की तरफ है, कोलकाता थोड़ा अंदर की तरफ है। तो कोलकाता में अक्सर क्योंकि डेल्टा क्षेत्र है तो गंगा के बहुत सारे अवसाद जाके जमा हो जाते हैं और उन अवसादों से उसको समय समय पर मुक्त करना पड़ता है, वरना जो है वहाँ पर गहराई कम हो जाती है, इससे जहाज़ अंदर प्रवेश नहीं कर पाते हैं। उसे खुला रखने के लिए हमने फरक्का बैराज बनाया है हुगली नदी पर, और उसमें हम पानी को रोक लेते हैं और एक साथ उस पानी को छोड़ते हैं, जिससे कि जो अवसाद हैं वो बंगाल की खाड़ी की तरफ आगे बढ़ जाते हैं। तो जल यातायात की सुविधा के लिए फरक्का बैराज जो है मुख्य रूप से बनाया गया है। अगला है भारत विश्व में किसका सर्वाधिक उत्पादक है? तो भारत जो है बाजरे का सर्वाधिक सबसे बड़ा उत्पादक है। और वैसे भी 2023 जो है आ, मोटे अनाजों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष यानी इंटरनेशनल ईयर फॉर मिलेट्स जो है डिक्लेयर हो चुका है। 2018 में भारत ऐसा ही राष्ट्रीय वर्ष आ, मोटे अनाजों के लिए राष्ट्रीय वर्ष नेशनल ईयर फॉर मिलेट्स जो है डिक्लेयर कर चुका था। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय वर्ष है आ, जो यूएनजीए की तत्वाधान में भारत की लीडरशिप में हो रहा है। तो बाजरे का भारत सबसे बड़ा उत्पादक देश है। और आज का आखिरी सवाल, ड्रेनेज डेंसिटी किस क्षेत्र में सामान्यतः बहुत उच्च है? ड्रेनेज डेंसिटी का मतलब है किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में जितना एरिया है उसमें से कितने क्षेत्र पर कोई ना कोई स्ट्रीम या जो है नदी बह रही है। तो भारत में रेगिस्तानी क्षेत्र में तो ड्रेनेज डेंसिटी का कोई मतलब ही नहीं है, बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि वहाँ तो सरफेस वाटर है ही नहीं। अगर हम बात करें मैसूर पठार यानी कर्नाटक के पठार के आसपास भी, तो पठार में जो है इतनी ज़्यादा ड्रेनेज डेंसिटी नहीं है। कर्नाटक के पठार से हालांकि बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं, जैसे हम बात कर सकते हैं कावेरी निकलती हैं, कर्नाटक के पठार पे तुंगभद्रा नदी बहती है, भीमा बहती है, बहुत सारी नदियाँ बहती हैं। लेकिन ड्रेनेज डेंसिटी के मामले में हिमालय जो है वो सबसे ज़्यादा आगे है। आपको लग रहा होगा गंगा का बाढ़ वाला मैदान भी होना चाहिए, तो वहाँ क्योंकि समतल क्षेत्र है तो नदियाँ अपनी सीधी जो है धारा के रूप में बहती हैं। हिमालय पहाड़ पे नदियाँ उतरती बहती रहती हैं, छोटी छोटी स्ट्रीम के रूप में, धाराओं के रूप में चलती है, तो ड्रेनेज डेंसिटी सबसे ज़्यादा है हिमालय पहाड़ी क्षेत्र की। तो ये सारे प्रश्न जो हैं कुछ कुछ एग्जाम्स में आए हुए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही है तो इसे लाइक करें और शेयर भी करें मैक्सिमम, अपने जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, सब जगह इनको शेयर करें। साथ में जो है अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much, bye bye.